Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.5 से क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। A village having a population of 4000 requires 150 litres of water per head per day. एक गांव के अंदर 400 लोग हैं और वहां हर व्यक्ति एक दिन में 150 लीटर्स ऑफ वाटर यूज कर लेता है। It has a tank measuring 20 metre into 15 metre into 6 metre. और उसी गांव के अंदर एक टैंक है जिसकी लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट ये दी हुई है। For how many days will the water of this tank last? तो इस टैंक का पानी कितने दिन तक चल जाएगा? क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको दे रखा है गांव में 4000 लोग हैं और एक आदमी एक दिन में 150 लीटर्स पानी यूज कर लेता है। उसी गांव में एक टैंक है जिसकी लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट ये दे रखी है। ये टैंक पानी का टैंक है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है। तो ये पानी इन लोगों के लिए कितने दिन तक चल जाएगा, ये क्वेश्चन में पूछा है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, टैंक का वॉल्यूम निकालेंगे। वॉल्यूम निकालेंगे, वहां से हमें लीटर्स पता चल जाएंगे कितने लीटर पानी इसके अंदर आएगा। तो पहला स्टेप इसके अंदर ये है कि volume of tank, volume of tank हो जाएगा length into breadth into height. Length breadth height यहां दे रखी है 20 मीटर इंटू 15 मीटर इंटू 6 मीटर। इसका प्रोडक्ट करेंगे तो ये सारा हो गया 300 और 6, 1800 मीटर क्यूब। वॉल्यूम आ गया। अब हमें पता है कि 1 मीटर क्यूब के अंदर 1000 लीटर्स होते हैं, तो 1000 से इसे मल्टीप्लाई करके टैंक में पानी कितना है ये पता चल जाएगा। अब सेकंड स्टेप में होगा वाटर इन टैंक, ये हो जाएगा जितना हमारा वॉल्यूम आया है 1800 मीटर क्यूब मल्टीप्लाई में 1000 लीटर्स पर मीटर क्यूब। ये रिलेशन होता है हमारे पास कि एक मीटर क्यूब के अंदर ना 1000 लीटर्स होते हैं। तो यहां इससे मल्टीप्लाई करके टैंक की टोटल कैपेसिटी भी हमें पता चल जाएगी। तो एटीन वन ज़ार एटीन हो गया और ये 2 और ये 3 5 0 आ गए, 1 2 3 4 5, और अब ये लीटर में आंसर आ गया है। तो ये आ गया है 18 लाख लीटर्स। हमें पता चल गया कि इसके अंदर 18 लाख लीटर्स पानी है। अब ये पता करेंगे कि उस गांव में एक दिन में पानी कितना खर्च होता है। Now consumption of water, water in one day, अब देखिए गांव में टोटल लोग हैं 4000 और एक आदमी एक दिन में 150 लीटर्स पानी को यूज कर लेता है, तो 4000 की 150 से मल्टीप्लाई हो जाएगी। सिंपली मल्टीप्लाई करेंगे तो 1 2 3 4, 4 जीरो तो आनी ही आनी है आंसर में, और यहाँ 15 फोर ज़ार हो गया है 60 और ये लीटर में आंसर आएगा। तो ये देखते हैं ये बन गया है 6 लीटर। तो एक दिन में गांव में 6 लीटर पानी यूज हो जाता है। टैंक के अंदर टोटल पानी है 18 लीटर्स, तो यहाँ सिंपली पता चल रहा है सिक्स थ्री ज़ार एटीन, तीन दिन तक पानी चलेगा। अब इसको लिखने का तरीका आप देख लीजिए, number of days, number of days हो जाएंगे जो टैंक के अंदर पूरा पानी है यानी कि 18 लाख, और जो गांव में एक दिन की कंजम्पशन है पानी की वो है 6 लाख। इनको डिवाइड करते ही आंसर आएगा 3। ये 3 डेज है। अपना फाइनल आंसर ऐसे लिख देंगे, therefore water lasts for 3 days, यानी उस टैंक का पानी 3 दिन तक गांव में चल जाएगा। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।